नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे मुख्यमंत्री ladli behna yojana. यहाँ पर तीसरे राउंड में इसका आवेदन फिर से स्टार्ट कर दिया गया है, तो आप लोग जल्दी इसका आवेदन की अभी डेट नहीं आई है, पर आपका यहाँ पर मुख्यमंत्री जी ने साफ अनाउंसमेंट कर दिया गया है। जो भी महिलाएं इस योजना से वंचित रह गई थी उनको एक बार मौका और दिया जा रहा है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि किन किन कारणों से यहाँ पर आपका जो फॉर्म है वंचित रह फिर से वंचित हो सकता है। तो आपको इस बार ये गलती फिर से नहीं करनी है, वरना आपका फॉर्म फिर से रिजेक्ट हो सकता है। तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे, मैं आप आज को आप लोगों को यहाँ पर इम्पोर्टेंट बातें बताऊंगा ताकि जो आपका जो फॉर्म है फिर से रिजेक्ट ना हो। तो आपको सभी बातें बड़े ध्यान से सुननी है, वरना आपका फॉर्म फिर से रिजेक्ट हो सकता है। इसके बाद हो सक हो सकता है कि आप दोबारा फॉर्म भरने की डेट ना दी जाए। तो आप लोग इस बार बड़े ध्यान से सभी बातों को सुनेंगे और यहाँ पर अगर आपने वो गलती पहली बार की थी तो इस बार नहीं करेंगे। तो सबसे पहले अगर जो भी महिला इस योजना का लाभ लेना चाहती हैं तो उनकी जो उम्र है वो यहाँ पर 21 साल से उनसठ वर्ष तक उनकी उम्र होनी चाहिए। आप अपना आधार कार्ड चेक कर लेंगी, अगर आपकी जो आयु है इसके मध्य में आती है तो आप लोग इस योजना का लाभ ले सकते हैं। अगर आपकी जो आयु है इससे अधिक है या कम है तो आप लोग इस योजना का लाभ नहीं ले सकते हैं। इसके बाद इस योजना के तहत प्रदान की जाने वाली आर्थिक राशि प्राप्त करने के लिए आवेदक फॉर्म जमा करने वाले महिला के पास डीबीटी सक्रिय बैंक अकाउंट होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे कह रहा है कि डीबीटी यहाँ पर आपके पास यहाँ पर डीबीटी डीबीटी सक्रिय सक्रिय यहाँ पर बैंक खाता होना चाहिए। मतलब कि आपके पास एक ऐसा खाता होना चाहिए जो यहाँ पर सुचारू रूप से चालू हो, जिस पर लेन देन की क्रिया लगातार चल रही हो। ऐसा अकाउंट नंबर आपको नहीं लगाना है जिसमें आपने गत वर्षों या गत महीनों तक कोई भी लेन देन ना किया हो। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर बताएंगे, आवेदक महिला के परिवार आयकर दाता नहीं होना चाहिए। आयकर दाता मतलब कि आपके पास अच्छा खासा पैसा है फिर भी आप इस योजना का लाभ लेना चाहती हैं तो आप ऐसा नहीं कर सकती हैं। तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद जो लास्ट वाला है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है, जो अक्सर लोग गलती कर देते हैं। यहाँ पर तीसरे स्टेप में, तीसरे राउंड में आवेदन करने वाले महिला के परिवार में कोई भी कोई भी यहाँ पर मेंबर सरकारी जॉब नहीं करना चाहिए। अगर करता है तो आपको इस योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा, आपका फॉर्म ऑटोमेटेड रिजेक्टेड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपको इतनी बातें ध्यान रखनी है। अगर आपने इतनी गलती फिर से कर दी तो यहाँ पर आपका फॉर्म फिर से रिजेक्ट हो सकता है।
और लास्ट वाली यहाँ पर जो कि सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जो आपका आधार कार्ड होगा वही डिटेल आपके फॉर्म में सेम मैच होनी चाहिए। अगर कोई भी यहाँ पर डिटेल सेम मैच नहीं हो रही है तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये अपना आधार कार्ड सबसे पहले सही करवा लीजिए, जन्मतिथि, आपका नाम, पिता का नाम, जो भी गलती हो वो आप सही करा कर ही फिर से फॉर्म आवेदन कर देंगे तो आपको इस योजना का लाभ मिलने लगेगा। इस प्रकार अगर आपका कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में वो डाउट यहाँ पर पूछ सकते हैं। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक की जय हिंद। अभी यहाँ पर आवेदन की जो डेट है नहीं आई है, जब आवेदन की डेट आ जाएगी तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिख रहा है यहीं से ऑप्शन वो ओपन हो जाएगा।